हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आप एसएसबी, एसएससी, सीजीएल या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने Culture of India से रिलेटेड बहुत ही Important Questions ऐड किए हैं। दोस्तों ये हमारी वीडियो नंबर थ्री है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, Bindadin Maharaj is a master of which of the following classical dances. आपको बताना है बिंदादीन इनमें से किस डांस के मास्टर रहे हैं। ऑप्शन है आपके पास मणिपुरी, कथक, मोहिनीअट्टम या फिर कथकली। दोस्तों अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए। बहुत ही Important Question है जब हम डांस या क्लासिकल डांस की बात करते हैं। ट्राई करें आंसर देने की। तो इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is Kathak. दोस्तों याद रखें, बिंदादीन महाराज कथक के बहुत ही आ, मास्टर रहे हैं इस डांस के। दोस्तों यहाँ पर ये भी मैं बताऊँ आपको कि बिंदादीन इलाहाबाद के रहने वाले हैं और इनका जन्म 1830 में हुआ है। तहसील का नाम है आ, हंडिया। हंडिया तहसील में ये पैदा हुए हैं और इन्होंने कथक डांस को पॉलिश किया है। कथक डांस को बहुत ही हाई लेवल तक इन्होंने इसको लिया है। तो बहुत मेहनत की है इन्होंने कथक डांस पर। UK Sivavarman is a name associated with which of the following instruments. आपको बताना है यूके शिवावर्मन इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाने में महारत रखते हैं। ऑप्शन है आपके पास वायलिन, मृदंगम, रुद्रवीणा या फिर मंडोलिन। दोस्तों ये बहुत ही Important Question है, ट्राई करें आंसर देने की। किसके साथ ताल्लुक़ रखते हैं यूके शिवावर्मन? तो इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is mridangam. दोस्तों याद रखें कि यूके शिवावर्मन ये चेन्नई के रहने वाले हैं और इनका बर्थ हुआ है सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर 1935 को। A famous musician instrumentalist associated with tabla is, आपको बताना है इनमें से तबला बजाने वाला कौन है जो बहुत ही फेमस है। ऑप्शन है आपके पास अली अकबर खान, विलायत खान, बिस्मिल्लाह खान या फिर अहमद जान थिरकुवाला। दोस्तों ट्राई करें आंसर देने की, क्या हो सकता है इसका आंसर। कौन है इनमें से बहुत ही मशहूर तबला बजाने वाले?
तो इसका जो सही आंसर है वो है part D that is Ahmad Jan Thurkiwala. दोस्तों याद रखें इनका जन्म हुआ है 1892 में मुरादाबाद में और इनकी डेथ हुई है थर्टीन्थ ऑफ जनवरी 1976 में लखनऊ में इनका देहांत यानी निधन हुआ। और इनको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं जिनमें जिनमें पद्म भूषण, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड वगैरह इनको मिले हैं, तो ये याद रखें। Next question, which of the following is a popular folk dance of Maharashtra? इनमें से महाराष्ट्र का फोक डांस कौन सा है? ऑप्शन से आपके पास तमाशा, बांगरा, गरबा या फिर डांडिया। दोस्तों अगर आंसर पता तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए, ट्राई करें आंसर देने की। कौन सा है इसमें से popular folk dance of Maharashtra? Try करें। इसका जो सही आंसर है वो है part A that is Tamasha. The Lavani dance belongs to which of the state? आपको बताना है इनमें से लावनी किस स्टेट के साथ ताल्लुक़ रखता है। ऑप्शन है आपके पास मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम या फिर महाराष्ट्र। दोस्तों अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लिए, ट्राई करें खुद से आंसर देने की। लावनी कहाँ का डांस है इनमें से? तो इसका जो सही आंसर है वो है part D that is Maharashtra. दोस्तों याद रखें कि महाराष्ट्र का डांस है लावनी और इसको ढोल पे किया जाता है या ढोलक के म्यूज़िक पे किया जाता है और ये पॉपुलर है इसके रिदम के लिए। Next important question, who among the following is famous santoor player? आपको बताना इनमें से सबसे मशहूर संतूर बजाने वाला कौन है। ऑप्शन है आपके पास हरि प्रसाद चौरसिया, रविशंकर, जाकिर हुसैन या फिर शिव कुमार शर्मा। दोस्तों अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए कौन है मशहूर संतूर प्लेयर इनमें से। ट्राई करें आंसर देने की। तो इसका जो सही आंसर है वो है part D that is Shiv Kumar Sharma या इनको पंडित शिव कुमार शर्मा भी कहते हैं। दोस्तों याद रखें कि पंडित शिव कुमार शर्मा जम्मू एंड कश्मीर के रहने वाले हैं और इनका बर्थ हुआ है थर्टीन्थ ऑफ जनवरी 1938 को। दोस्तों ये जम्मू के रहने वाले हैं। In which dance form are the themes called the Ramayana and the Mahabharata? आपको बताना इनमें से वो कौन सा डांस है जिसमें थीम होती है रामायण और महाभारत की। ऑप्शन है आपके पास ओडिसी, कुचिपुड़ी, कथक या फिर महा भरतनाट्यम। दोस्तों अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए, ट्राई करें खुद से आंसर देने की।
किस डांस में होती है थीम महाभारत की और रामायणा की? तो इसका जो सही आंसर है वो है part B that is Kuchipudi. Bhagavata Mela a folk dance of performing art is native to आपको बताना है भागवता ये जो डांस है ये किस स्टेट से है? ऑप्शन है आपके पास आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला या फिर तमिलनाडु। दोस्तों अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए, खुद से ट्राई करें। क्या होगा इसका आंसर? भागवता जो मेला डांस है ये कहाँ का होगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है part D that is Tamil Nadu. Next important question, Tansen a great musician of his time was in the court of, आपको बताना है तानसेन जो कि एक बहुत ही फेमस म्यूजिशियन रहे हैं, किसके दौर में रहे हैं? ऑप्शन है आपके पास अकबर, शाहजहां, बहादुर शाह या फिर जहांगीर। दोस्तों वैसे ये आप सभी को पता होगा क्योंकि तानसेन के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा या पढ़ा भी होगा। किसके कोर्ट में थे ये? ट्राई करें आंसर देने की। तो इसका जो सही आंसर है वो है part A that is Akbar. Akbar के दौर में तानसेन बहुत ही मशहूर फेमस ये म्यूजिशियन रहे हैं। दोस्तों याद रखें कि तानसेन का असली नाम था राम तनु पांडे और इनका बर्थ जो एक्चुअल डेट है वो पता नहीं है, लेकिन जो दी गई है वो है 1493 या फिर 1500 और इनका जो डेथ हुआ है वो है twenty six of April fifteen hundred and eighty six और ये अकबर के दौर के बहुत ही फेमस म्यूजिशियन और पोइट रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर यह भी याद रखें कि तानसेन ग्वालियर में पैदा हुए हैं और इनको अकबर ने नाम दिया था मियाँ, वो इसको मियाँ तानसेन के नाम से जानते थे और तानसेन को कहा जाता है संगीत सम्राट भी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये अच्छे से याद रखें, how many asanas are there in Surya Namaskar process. आपको बताना सूर्य नमस्कार प्रोसेस में कुल कितने आसन होते हैं। ऑप्शन है आपके पास सिक्स, नाइन, ट्वेल्व या फिर सिक्सटीन। दोस्तों अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए। ट्राई करें आंसर देने की, कितने आसन होते हैं सूर्य नमस्कार प्रोसेस में। तो इसका जो सही आंसर है वो है part C that is twelve, बारह इसमें आसन होते हैं सूर्य नमस्कार योगा में या प्रोसेस में। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आज की वीडियो को करता हूं एंड। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों सपोर्ट के लिए आप इस वीडियो को एक बार फेसबुक या व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों आपके शेयर या लाइक से मोटिवेशन मिलती है नए वीडियोज़ के लिए। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।